लास्ट क्लास में हम इस सॉल्फ कर रहे थे और मैंने का था कि आपने जो है कम्लीट करने है घर से टिक है एक पार्ट हम इस सवाल का सॉल्फ कर चुके थे जली से मुस्कूं बी डिसक्स करनेंगे इंशाला क्योंके बीच में थोड़ा से गैप आ गया कोई बात नहीं कहा है अ कि डिसकस करने था हमने रिकार्मेंट नमबर यह जो थी कंप्लीट कर लिए कंप्यूट रजास कैपिटल और फर्स्ट अप्रेल को हमाई पास डेटा गिविन था यह ठीक है और यहां पर हमें बोला था कि रजास कैपिटल निकाल के दो तो हमने का सिंपल है हमने बैंक दिया ह है तो बीच में डिफरेंस आ रहा था मैने बीच में डिफरेंस निकाल लिया वह दिफरेंस मेरा क्या था और डिफरेंस है मेरा कैपिटल का बैलेंस ठीक है उसके बाद इसने का trial balance बना के दो 30 April को मैंने का ठीक है trial balance बना देते हैं लेकिन उससे पहले मुझे जो यह सारी transactions है यह record करनी पड़ेंगी then मैं trial balance बना सकता हूँ यह बाद तो आप लोग जानते हैं ऐसी है तो चलने सबसे पहले इन transactions को record कर लेते हैं क्योंकि required नहीं है तो without narration हम record कर लेते हैं ठीक है मैं राइट से record कर लेता हूं April 1 क्या बोलता है purchase office equipment on credit from a b and company रुपीज 10,000 office equipment खरीदा है credit पे अकाउंस टेवल मैं कर दूंगा credit ऐसी है तो दस हजार उसके बाद April 5 को बोलता है return कर दिया office equipment जोके खरीदा था first अप्डिल को 2000 का वह 2000 का मतलब return कर दिया 2000 वाला area मुझे समझे नहीं आया पेवल debit office equipment credit उसके बाद 15 April को बोलता है कि हमने issue किया check in payment of account पेवल रुपीज 5000 और अभी मैं कितना रह गया होगा मेरे पर उधार 10,000 का यह मैंनस सुभा 2000 तो इस्टिल 8000 का उधार था जिसमें से मैंने 5000 चुका दिये ठीक है असान है यहां तक ट्वेंटी अपरिल को मैं आया वह बोलता है रिसीव कंसल्टेंग पी इंकम एंड डेपॉसिट इंडू दो बैंक बैंक में आपने पैसे डलवा दिये जो आपको इंकम आई है कंसल्टेंग कोई मैं वह बैज GB मैं दे रहा हूं कोई जाके मुझे पैसा मिला इंकम पली है सर्विस इंकम भोलें या कंसल्टेंसि इंकम भोलें एक ही बात है सर्विस इंकम भी आप बोल सकते हैं इसको कोई इसमें मुझाहिका नहीं है उसके बाद 25 तारिक को क्या हुआ इस्चेक अगेंस अडविडिस्मेंट पहेवल 1500 कदेखें एडविडिस्मेंट पेवल कितना था यह दिखने यह दिया यहां पे बबार तब just कि आप sitter pan क्यार around अगें यह रफ काम था यह रफ ली वर्क था यह वर्किंग थी मैं फिर बता दे रहाँ जो हम ने काम किया है सरी यह वर्किंग थी तिस इस नौट दर रिक्वार्मेंट ऑफ दो कोश्चन कोजिशन में उसने capital compute करने को बोला तो जो हमने यहां पर किया वाता पहले से इस slide पर यह जो कि हम last class में कर चुके हैं ठीक है और question के requirement है trial balance लेकिन अगें entries दीवी हों तो हमने यह सीखा है के entries बनाना जरूरी है before moving to the trial balance ठीक है अल्राइट अब हम आएंगे trial balance के तरफ मैं नीजे एक slide आउल लगा लेता हूँ नाम था बंदे का क्या नाम था रजा ट्रेडर्स और हम बना रहे हैं कब का है अपरिल ठाटी अपरिल ठाटी कर ट्राइस मसाना है दो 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 पन रहा? क्या है? है जल्दी से बनारे तो ड्राय बना असान सा तो है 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 कि की की है अज़ी देखिएगा अब मैं पहले नाम ले ले था हूं ट्राइड बैनस में क्या क्या नाम मुझे यूज करने मेरा बैंक होगा ऑफिस अप्लाइज होगा ऑफिस एक्विप्मेंट होगा अट्विटेस्ट पेपल होगा कैपिटल होगा पर दो इनकों में लिखता हूं न कि आज और अगाल अगाल अध्यक्राइज है आज थे लिए भी होगा एक इंट्रीज में नाम आया था कि अर्वर्टिस्मेंट पेबल भी उपर देखा था हमने आपने पूरा पूरा लिखना है ठीक है और कि नाम तो नहीं आया था है यहां पर कंसल्टेंसिंग इंकम कंसल्टेंसिंग इंकम आया था और कि नाम नहीं आया था चले मिए और कोई नाम नहीं आया था यह था आखरी अब गौर से आपने बहुत जादर तवज्जों से यहां पर देखना है देखें बैंक का बैनस मुझे गिविन था है दो लाग बीस दो लाग बीस को यह बैंक का बैनस मुझे गिविन था मैं पहले तो यह लिख दूँगा कंपूटेशन करते वे दो लाग बीस तो मैं यह लिख दूँगा इसके हो रहा है 900 से प्र मायनस होई 1500 से यह आ रिब यह बात बत समझ में बैंक के मायना सुरा है यह प्लस हो रहा है प्री यह मायना सुरा है मैंनस सब पहले मैंनस मार्च प्लस यह जार है सब ठीक है मैं चलो पुरा लख दो नासूम बच्चे हैं पिचारे और माइनस का बैलेंस अब देखिए सिंपल बैक का बैलेंस अगर ब्लस में आये तो आप लिखेंगे डियाभीड है जाइट पर करेव संद्ध करब्च चला है क्याल्कुलेटर चला है अंसर क्या आ रहा है अगर आंसर आपका क्याल्कुलेटर में इस तरीके से चलने पर आंसर पॉजिटिव आए तो आप डैबिट साइट पर लिखेंगे नेगिटिव आए तो आप क्रेटर साइट पर लिखेंगे लीकिं शायद यह आ रहा होगा चेक करें पॉजिटिव आगा तो इसलिए डेपिट सैट पे लिखेंगे आप चेक करें प्लीज लाजमी चेक लाजमी करें मेभी आप करें तो ना आहिए मेभी ऐसा हो तो प्लीज इसको चेक करने हैं झाल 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 और आगे वढ़ते पर आगे वढ़ते वे हम आवफिस सप्लाइज को देखते हैं, अबर मैं देखूं तो तो ओफिस सब्लाइज मुझे यहां पर सवाल में गिवन है 2000 का ठीक है और उसके बाद किसी इंट्री में आफिस सब्लाइज का नाम यूज नहीं हुआ तो ऑफिस सब्लाइज तो आजाएगा और अफिस एक्युपमेंट को देखेंगे थैंने तो आफिस एक्विप्मेंट की अगर हम कैलकुएशन करें हैं 32,000 प्लस 10,000 माइनस 2,000 कितना होगे 40,000 अगें प्लस आया तो डेबिट माइनस आया तो क्रिडिट तो प्लस आया का 32 प्लस टैन सही है क्या हम क्लेर हैं तक आफिस एक्विपंट अगें देख लेते हैं प्लगूकर अफिस एक्विप्मेंट एफ्शन केैं तो जैकर सवाल में देखें हैं है 32,000 का दिया होगा कि एकी मैंने दो जगा इंट यूस किया है और एक यह वारा क्रेडिट किया है मतलब माइनस किया है इन टेविट पर दिया वाँ अद ग्रतों यह इसको केविटल निगाल दा तो मैंने इसको पिलसिन रहका ता सबस्क्राइब और बागी एक इंट्री में दस प्लस हुआ था बागी एक इंट्री में दस प्लस हुआ था दो करदो है कि छो अथा यहां है एगा फॉटी डौन है और इस विए ऑलगा है कि सुझे रहे हैं लेकिन अगर मैं एंट्रिस में देखु कूर दिख रहा है मुझे पहले आया क्रेड़िट हुआ है मतलब फलस हुआ क्रेडिट हुआ मतलब फिर फिर दुबारा प्रक्रेडिट हुआ है तो से तीन जगह इसका नाम आ रहा है गोर से देखेंगा तीन जगह नाम यह प्लस हुआ है प्रेडिट हुआ है मतलब प्लस लाइब लाइब बढ़ती है तो क्रेडिट फिर माइनस हुआ फिर माइनस हुआ तो अकाउंट्स पेवल की कैलिक्रेशन जरह गौर से देखेंगा दुबारा दस से प्लस हुआ दो और पांच से माइनस हुआ दस से प्लस हुआ और दो और पांच से माइनस हुआ गौर से देखेंगा यहां पर मैं बलैक से कर रहा हूँ इसको गौर से देखेंगा प्लीज गौर से देखेंगा दस से प्लस हुआ और माइनस दो माइनस पांच अब इसका अंसर जो भी आ र रहा हो इसका आंसर जो भी आ रहा हो उसमें आपने अगर वह पॉजिटिव सब्सक्राइब करेडिट और नेगितिव आ रहा है तो आप जाएगा क्योंके सुर्द्स यह एक लाइब्लेटी कर चाउंट सब्सक्राइब में पॉजिटिव मतब क्रेडिट इसका अंसर आएगा आपके पास तीन अजार तो ये तीन अजार क्रेडिट होगा ये तीन अजार क्रेडिट होगा आरे ये समझ में ये इसको एक तरीकी से और देख लें यहां पर कहीं के एक संपन आपके सर पर चाडह आपने सर से उतार दिया बोझ 2000 का और 5000 का तो कितना बचा 3000 तो 3000 तो अभी भी आपके सर पर वोज है न हौज मतनाब memoir concrete है सब्सक्राइब सभी अग्या है उसके बाद हमें सब्सक्राइब मिल रहा है निद सिस्मेंक पेबल को देखें आप उपर तो एडवेटीसमेंट पैबल हमें क्या बताता है यहाँ दिख रहा है दोजार से है इजी है ठीक है अडिंवेटिस्बंट न हम्हें या दिखर है 2000 से और एडिंवडिस्बंट इंट्री में एक जगह आ रहा है यह रहाई ड्रिदिश्वंट वेडिस्वंत देल से मैं ने माम्नस किया हैं तर कर लेता हैं तो हजार--$500 ऐन इस यह भी पेड़ है यह भी है तो इसका दोälती है तो किरस्पल सा बहुत बैंक एसे अफिस सब्सक्राइब करेज़िट पर आ रहे है ऐसे होगा ने लिए प्रेटिट पर करेज़िट पर आ है करेज़िट करेज़िट पर आएगा चाहिए यूज ना हुच कहीं नजर नहीं आ रही कहीं मुझे कंसल्टंसी नजर नहीं आ रहा है कहां आ रहा है क्रेटिट पर आ रहा है 1900 से डाल दो 1900 कथम अ और capital बी जिए एक जगह नजर आ रहा है वह भी आपने जो compute किया था यह रहा 252 बागी यहां तो कही नजर नहीं आ रहा अल्राइट वे दन विद इस टोटल करें कितने में टाई हो रहा है अल्हम्द लिल्ला बताएं कितने में टाई हो रहा है अल्हम्द लिल्ला बताएं कितने में टाई हो रहा है सब्सक्राइब दोनों का चक कर लें कि दोनों का चक कर लें कोई भी मसला है तो अब उससे जरूर पूछ लें विद इस हमने इंट्रीज और ओपनिंग बैलेंस के साथ दिया वे कोशन में ट्राइल बैलेंस के लिए ये सवाल जो भी मैं कराने वाला हूं और ओपनिंग बैलेंस और इंट्रीज का दोनों का मिक्स्चर के लिए ये सुकून से इसको देख लें कोई सवाल है तो ज़रूर कुछ नहीं है ओके ग्रेट कि अग्राइब कि अग्राइब कि अग्राइब कि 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 अग्राइब कि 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 अगर एक और सवाल की तरफ आते हैं अगर सवाल को पड़ें तो बोलता है फॉलविंग बैलेंस इस फॉलविंग ट्रांजक्शन्स और मिस्टर नुमार फॉर देमांट ऑफ जिन्वरी अपको ट्रांजक्शन्स अपको ट्रांजक्शन गिविन है और ट्रायल बैलनस बनाने वह कहा है आपको ठाटिफ फॉर्स जन्वरी पर और बोलाएं लेजर अकाउंट इंट्रीज तो नोगी रिक्वाइड नहीं हैं लेकिं मैंने काई फिर भी इंट्रीज तो आप बनाए अभी तो फिलाल अपने वाजी पर बनाएं तो हम रफली बनाएंगे इंट्रीज ठीक है और फिर ट्रायल जो में रिक्वाइमेंट उसके उपर काम करेंगे सही है उपर कोई बैलेंस गिवन नहीं सिंपल हमें इंट्रीज पास करनी है पहले इन्वेस्टेट कैश हुआ है तो कैश डेबिट दो हजार कि शॉप मर्चंडाइस एंड पीड बैचेक करते हैं वाई उपर बैंक का बैलंस गिवन नहीं यह नेगिटिव आइगा बट कर लेते हैं अब तो कि अब उसके बाइब बूड़ गोड्स घरीदी है आपने विछ बोले यह मर्चंडाइस बोले यारेकी तो बात है कैश पर खरीदी है इस दफ़ा क्यों कुछ बताया वा नहीं है ठीक है सोल मर्चेंडाइस ऑन अकाउंट उधार पर बेचा है अपने सोल गोर्ट सुमिस्टर बी रुपीज आट्सवा निसी वाल अमाउंट और अमाउंट आगई इसका मंदब है के कैश आगी है बता रहा है ठीक है और सेल्स हो गई है ऐसी है उसके बाब बोलते हैं ड्राइंग की है आपने अपना घर बनवाने के लिए विडियो रुपीज 600 फॉर ओनर्स हाउस रेनोवेशन रेनोवेशन हो रही है हाउस की मतलब वापस से कुछ काम वाम हो रहा है बन बन रहा है सच सबर रहा है और उसके लिए आपने पैसे निका है उसके बाद रेंट पे किया अपने तो बिजनिस का रेंट होगा बाइड़ फॉर्ट कि क्या हम क्लियर है यह तक क्या इन ट्रांजक्शन में तो कोई मसला नहीं है क्लास यह ट्रांजक्शन तो साफ शफाफ क्लियर है ऐसा है आम राइट ओल्राइट जरा हैट्स काउंट कर लेते हैं वैसी कैश आया है कैपिटल आया है परचेजिस आया है बैंक आया है चार कैश तो आगे है से इस पांच फिर रिसीवर्स छे ड्राइंग साथ रेंट एक्सपेंस आट ऐसी है कि एक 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 एन एम लिमिटेट के नाम से मैंने दुगान खुली है ना कि एक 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 एड़िवर्स कर लेते हैं तो इस लाइंस पर जादा इसलिए छोड़ रहा हूं ताके मैं सारी वर्किंग जो यहीं लेकर आ जाओ ना साफ सुत्र तरीके से चले देखिएगा ओलाइन मुझे कितना डाइम हो गया कि बैइने जो प्रॉपर्ली जो स्टार्ट किया था वह तो कोविट कि टाम स्टार्ट किया था जब कोविट लगा था तब आमने जो है ऑनलाइन स्टार्ट किया तो मैं तो रिकॉर्डिंग करता था उससे पहले चीजे और यह वीडियो बट जो प्रॉपर्टी जो लाइफ क्लासिद लेने स्टार्ट की वह कोविट के डाइम पर स्टार्ट की तो मतलब सबी चले गए तो उस फ़क्तों और मैंने फिर जो है मतलब पहले भी मैं सिर्कॉर् सब्सक्राइब करते हैं अब जाएंगे चैनल पर मिलेंगे आपको बहुत साज वीडियो हैं कि चोटा तो दिख रहा हूंगा उसमें पुरानी वीडियो देंगे और बोर्ड वाली भी हैं उसमें बोर्ड पर खड़ों के बढ़ाते हुए तो अच्छा में बाद जो हैट्स थे जो हैट्स थे उसको देखें अगर हम तो क्या है हमें कैश है कैपिटल है पर चेटर से बैंक है सेल्स है तो करते हैं चले हैं कैश है कैपिटल है और सेल्स है दोरस नहीं चाहिता हूं तो सेल्स है प्रिसी यूबल है बैंक है अच्छेजे से और क्या अकाउंस पर बलता तो अच्छे नीच्छा आगे मां टोटल कर लोंगा इसको अच्छी कैश को अगर मैं टागेट करूं पहले मैं कैश को अगर टागेट करूं तो और से देखेगा प्रिस अगर मैं यहां पर कैश को टागेट करूं तो आप सिंपल कैलकुटर में डालते रहें कैश देखें ऐसे हैं सिंपल तो आप प्लस हो गया डैबिट में तो प्लस है प्लस हो गया और मैनस हो गया और मैनस हो गया सब्सक्राइब हो डालें बताएं कि आणू रहा है रहे हैं तानीकि मुझे लग रहे है कैश कभी नेगेटिप नाुआइगा यह बहुत है यह सकता है आज एक्जैम में आता रहता है बल्के प्रैक्टिक ली नहीं आ सकता है करें कि तरह क्या बनता है करें प्लीज कि कि अगर जल्दी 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 चला है क्या बन रहा है मिले क्याल में नेगटिव आएगा कि अगया चुछ आएगा कर दो कि अगया कि अगया कि अगया बाइच आठ सू और है नहीं बाइच आठ सू कहां सा गया कि इतना नंबर ही नहीं है क्या है कैश कचे का देख रहे हैँ जो कत देख ads 2000 कम her युशा मैनस करें थे ओई है एक मैंने सकते चार दा रही है इस इक लटू दबाए अंसर क्या रहा है बताएं जिए अग्ट कि अग्ट कि अग्ट कि अधे नई भाई आप जीरो में मिस्ट्रेक कर रहे हैं आप लिखे दे रहों है दिखें याप यह दो हजार है यह दो हजार थीन जिरो बस पिलर्स आट सो दो जीरो बस मैंनस छे सो मैंनस छे सो मैंनस चार हजार कहीं एक जगा ना आप जीरो जादर लगा रहे हैं यह हो सकता है मैंनस चॉविस हो तो मतलब क्रेटिट चॉविस हो तो यह है तो कुछ भी नहीं है एक ही क्रेटिट हुआ है 2000 से तो कुछ भी नहीं ना का गलती कर रहे हैं चालिस दार मुझे लग रहत अश्या को रहता मुझे चालिस लगा दिया है क्यार सेल्स पर आ जाएं सेल्स को देखते हैं सेल्स हमारा बच्चा है आठ सो से पिला सुवा च्छतिस सो से पिला सुवा कितना है कितना बनता है कि चुमालिस सो अच्छा आप एक आपको ट्रिक दूँ एक एक शॉर्टकट जुकाड़ बनाई वी मैंने वह दूँ आपको एक मैंने इस तरह के सवालत के लिए एक जुकाड़ बनाई विया है आपने इतना सूचने की एक बच्चा ने परिशान हो ले यार मैं क्या रट्टे मारूं वैसे तो आपको ही चीज़े याद होरे चाहिए के एक्समेंस बढ़ता तो डेबिट कम होता तो डेबिट लिटा होना चाहिए तोते की दिना पहली क्लास में बताया था देख मेरे भी एक जुगार है बहुत सुंपल देखो यहां पर सेल्स क्या हुई है क्रेडिट आप अपने कैल्कुरेटर में पिलस को बोलो डेबिट मैनस को बोलो क्रेडिट क्या बोला मैने पिलस को बोलो डेबिट मैनस को बोलो क्रेडिट यही काम पूरे उस पे लगाओ जुगाड है सिर्फ, लॉजिक नहीं है, जुगाड है पूरे ट्राइल इस सवाल पर लगा दो जुगाड सेल्स क्या हुई है, क्रेडिट मतलब माइनस, डालो अपने कैलकुटर में माइनस 800, डालो कैलकुटर में माइनस 800, फिर दुबारा सेल्स हो अब इसी काम इसी को जहन में रखके चलते हैं, अब आ रहें नीचे रिसीवल, रिसीवल देखो कहा आ रहें, एक ही जगाँ आ रहें डैबिट हो है, डैबिट हो है तो मतलब तो डैबिट पर या जागा फिर तो संबल प्लस 300, अब नीचे परचेशित है, बैंक को देख लें, बैंक को देख लें, बैंक कहा आ रहें, एक ही बार आ रहा है, क्रेजिट हो रहा है, डाल दो 34-500, क्रेजिट साइट पर, चिक है, पर्चेशित देख लें, उसके बाद पर्चेशर डैवीट हो, एकि बार हो हो रहा है? Uhट? बैंकुम्रीट फितने सब्केशित फार रहा है, ये रहा 900 और ये रहा 600 कि पिलस हो रहा है कितने से हो रहा है चॉंटिस पाइस तो चेसो पैसे सेक्सोग पेबल को देखें अगर तो पेबल का है तो पेबल नहीं है यह लिखा कैसे पिर पेबल ड्राइंग थी भाई वो ड्राइंग थी अच्छा ड्राइंग कितना है डेविट पे रेंट एक्स पेंसे चाज़ा रहा ड्राइंग की छेसो डन हो गया बताएं क्या रहा है टूटल ऑड़ प्राइंग बताएंग जैसे वा ड्राइंग थी टूटल कि हुआ है अगर दन कि अच्छा दी इसके बाद इस टॉपिक का लास्ट एरिया हमारे पास आता है कुछ ऐसा सवाल कि अब यह क्या है अगर हम रिक्वाइमेंट पढ़ें रिक्वाइमेंट पढ़ें तो बोलता है रिक्वाइमेंट के अंदर record the effects shown in above ledger in journal journal मतलब journal entries बना के दो इन items की journal entries बना के दो इन items की किनकी जिनका effect तुम देख रहे हो ledger के अंदर अब ये सवाल देखके बड़ी confusion होती है बच्चों को यार ये क्या सवाल है ठीक है requirement है entries बनानी है use of trader की entries बनानी है सब्सक्राइब है आप हेडिंग डाल देंगे यूसिफ ट्रेटर का नाम लिख देंगे और जर्णर जर्णर की heading लगा के आप जो इंट्रीउस बना देंगे लेकिन सवाल ये के transaction तो दी भी नहीं है ठीक है देख लेते हैं सवाल ये है के transaction तो दी भी नहीं है यूसिफ ट्रेटर हमने नाम लगा दिया जर्णर जर्णर लगा दिया और मैं लिख दिया for the month कौन सा मन्त है अगर मैं देखूं तो नवंबर का मन्त है फॉर दमन आफ नवंबर ठीक है मैंने ये लगा दिया अब सिंपल देखें हम जो accounting इंट्रीज बनाते हैं वह हम बनाते हैं क्रोन लॉजिकल ओडर में इसका मतलब है डेट वाइस इसका मतलब है डेट वाइस तर्तीव से डेट के हिसाब से हम जो है तर्तीव से चलेंगे डेट के हिसाब से हम तर्तीव से चलेंगे डेट को देखेंगे तो देखें इस तरह के सवाल में कोई टेंशन वाली बात नहीं है यह सवाल बहुत ही असान से सवाल है सिर्फ आपने date पकड़नी है और account के debit and credit को देखना है बस आपने date पकड़नी है और account के debit and credit को देखना है बस लेकिन अगेन जो मैंने उपपर लिखा chronological order में date wise अगर मैं सवाल को देखूं तो सवाल के अंदर मुझे सबसे पहली date क्या होगी 1st November क्या 1st November मुझे सवाल में दिख रही है जी हां cash के account में cash debit हुआ है 1st November को date डाल दें 1st November 12 15 और cash को कर दें debit अब भई जब cash debit हुआ होगा पांच लाग से तो कुछ credit भी तो हुआ होगा ना कुछ credit भी हुआ होगा तो जब 1st November को ढूंड़े को account credit हुआ है देखे ज़रा 1st November को को account credit हुआ है जी हां बिलकुल 1st November पे capital credit हुआ है 1st November पे capital credit हुआ है capital को कर दें credit capital को कर दें credit पांच लाग से और amount भी सेम है दोनों हिंड हमें दें to record Congressman मेंड डन है डन है यह दन है यह यह तक और रग्या साँने तो बनाए आ परस नमंबर के बाद कौन सा दिन आ रहा है दो नमंबर की दिख रही है कुछ नहीं तीन नमंबर की दिख रही है कुछ नहीं चार नमंबर की दिख रही है कुछ नहीं डारेक्ट पांच नमंबर की आ दिया मेरा बड़े हम बता हैं क्या हो रहा है क्या हो रहा है क्या हम करने क्रेट डाल दे डेबिट क्या हो रहा है सेम पांच तमवंबर को देखें तीन लाग से बैंक डेबिट हो रहा है बन गए इंट्री क्या हो रहा हो गये यह हो क्या रहा है नरेशन का लिखू नीचे क्या हुआ यह लग रहा है क्या है क्या है क्या है हुआ है क्या है बिल्कुल तुरिकॉट डिपॉजट कैश इंटु दे बैंक बहुत आला बहुत आला या ओपिन अपैंक काउंट भी बोल सकते हैं कि नेक्स बताएं कौन सी डेट की आ रही है ठूड़े आपने फुल फॉर्मेट बना के करना है बाई नेक्स बताएं पांच के बाद नियर नियरस डेट क्या है एलेवन और मोर कि एट जबादस क्या हो रहा है एट को पेवल तो मुझे दिख रहा है क्रेडिट हो दावर डैबिट क्या हो रहा है हुं हुं हुँ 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 हु आट को देखें 75 से अ जब्सक्राइब हो रहा है आट को 75 से ग्रेडिट हुँ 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 ने बना लें टूरी कॉट अ तूरिकौट नरैशन बना के दे मुझे चलें किए एक सवाल था उस्में नरैशन बनाने थी एक लफ्ज आपने मिस्स कर दिया तूरिकौट पर्चेस और क्रेडिट आपने लिखा है मैं बुलना हूं एक लफ्ज और आएगा इसमें कि नब दस तूरिकॉट पर्चेस गोट्स लब दस बहुत है बहुत है बहुत है बहुत है बहुत है अगला देंट आठ के बाद दस नौ कुछ आ रहा है अगी अगाइं डैरेक आ रहा है गयारा जी को डैरेक आ रहा है गयारा क्या हुआ है तो यहाँ गयारा को पेवल हुआ डैबिट 5000 से और पर्चेस डिटरन हुआ 5000 से क्रेडिट मतला मुझे माल समझ नहीं है मैंने वापस करा दिया काउंस पेबल हुआ है डेबिट उपर ही खरीदा उधार पे और पर्चेस रिटर्न एन अलाउंस हुआ है आप लोग पूरा-पूरा लिखेंगे भई तू सप्लाय करते हूं ठीक है 11 के बाद 11 नवंबर के बाद कौन सा दिन आ रहा है क्या हो रहा है आप लॉल्ट जा सा थे क्या हो रहा है अब बता दें क्या हो रहा है 15 को तो क्या हो रहा है 15 को 15 नवंबर को क्या हो रहा है मुझे जो दिकर रहा है 16 मा को सेल्स हो रही है 2080 की कि यहां करते हूं मैं 15 नवंबर और मुझे पते हैं जब सेल्टे तो रिस्टीवर लोगा या सिकाश होगा कैसे आ रहा है पंदर को देखें लोगा सी टेक है कि अ कि अ कि क्या हुआ है टूरीकॉर्ट डिश जह यह कैसे ना सूर्ड गोड्ज और क्रेड़ेट सॉरी क्रेड़ेट नहीं ना ऑन कैश ऑन कैट सॉड़े सॉरी ऑन कैश उसके बाद 15 के बाद 20 है इस एफ बनेट 20 है परचेत ओर ही है और कैश पर हो रही है प्रचेस गोट्सान कैश अठारा है सोरी अहां अठारा भी अठारा जी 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 मने मिस्टेक कर दी अठारा ये वो आई तेंग नहीं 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 अठारा हुआ वर्मेट कर रहा हुआ है ठीक है यह थारा कल लेतIS ये अठारा को कैश क्रेडिट हो रहा है और ठारा को पेबल डाइबिट हो रहा है इस से ठीक है पेबल डाइबिट कैश क्रेडिट क्विंटी ठीक है क्या हुआ यह टुटु कॉट पेडिट कैश अगेंट अगेंस अगेंस पेबल कर देता हुआ अगेंस पेबल कर देता हुआ मतलब क्या बनेगी आप बता है अगेंस पेमेंट के ना उधार पे माल लिया बताना पिछत्ता दार पे का माल करेदा तो दार पे पेबल डाइबिट कैश क्रेडिट तो रिकॉर्ड पेड़ कैश अगेंस पेबल अगेंस पेबल अगेंस पेबल अगेंस क्रेड़िट परचेस कुछ भी कर दें आप कि इस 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 अश्चा मळा लिए फूर कि अब्याद कि अधिकर और बताएं और कवे इसके बाद कि दबल दस कि बीज के बाद अब है कि 29 दिख रहा है मुझे दबस कुछ और दिख रहा है क्या कि 29 से सलरी एक्सपेंस डैबिट वाए बैंक रेड़िट वाए सली एक्सपेंस डैबिट वाए बैंक रेड़िट वाए कि अजाल है हुआ है बैस चाय कोगा कि जो टिक है इक है या चो चौन परकर सबयाज आपने और अच्छा कर दिया अधर बंदर अच्छा अधर मटों अच्छा लुए जाने झाहर एक एसे सवाल और आएवाथ होता गहरा प्राइविट में इसे चोटा है सवाल है एक है कि यह यह बैटे बैटे बना दे कर ले काउपी में यही पर बैटे बैटे पांच-दस मिंद लें क्या कहते हैं कर लें कि को यह यह को डिसकुस कर लिए और साथ ज ए ए एक सबस्क्राइब और आशच कर लिए है यह लास्टेब खत्म हो रहे हैं टॉपिक हमारा करें कि आफ कर दें पिर ऐसा कर ले रिकॉर्डिंग वाली अवाम से गुदारिश है प्लीज यहां पर पॉस्ट करें और इस सवाल को खुछ से टेम करें अब टिक है प्लीज यहां पर इसको पॉस्ट करें खुछ से टेम करें ओके बई स्टार्ट करते हैं इसको अब टेखते हैं इसको जल्दी से असान से तोड़ा सा मैं जल्दी काम करूंगा ठीक है और पर जन्वरी को देखे हैं अपने लगा नहीं ठीक है कि आइडिंग लगा नहीं आपने बाई कि आश्ट को ढूंड़ें फस्ट को फस्ट को कैपिल ग्रेडिट हुआ अब बिल्कुल बिल्कुल अभी जो मैंने आपसे नेरेशन लिए मैंने क्या वह था कि ऐसे सवाल भी है तो वह यहीं तना उसकी ट्रांजरेक्शन से लिए ठीक है तो भी आपको लिखना गया होगा इतना मुश्कुल हो नहीं है पते क्या है उसमें जब आप आप लोग को बता रहा हूं आप लोग इतने सारे सवाल केव हैं कि आप लोग देखेंगे तो वह इसले लिक्स लेगें आप लोग आप लोग अभी जैसे कि आपने पीछले सवाल में पकड़ा यह तो यह काम यहां अब लोग यह तो आपने वहां से कर दिया तो आप लोग को रट गई है अब जस्ट आपको नहीं करने इसको बस कि डेली बेस पे वीकली बेस पे फॉटनाइट नीं रिविजन करते ने छोड़े नहीं तीन दीन से सब्सक्राइब में पने तो छोड़े नहीं करते हैं रिविटें अब चलिको खलं करते हैं कि आउफ करेंगे पस्जनवरी हो गया फच्छन भीके बाद पोर्ट जन्वरी है जो फर्स जन्वरी था भई क्या हुआ पर्चेस हुआ है और पेबल हुआ है अब बंजे का नाम भी लिख देगा है मत कितना पांच जार है उसके बाद चार के बाद कब है पंद्रह पंद्रह को क्या हुआ है रिसीबल और सेल्स होगी रिसीबल के साथ तो है ना देखे न यह नाम आपको वैसे याद हो रहे होंगे क्या रिसीबल होगी पेबल है तो यार पर्चेस होगी है कि नाम भी लिख देगा बंदेगा तो यह बेसिकलि आप लोग के प्रेक्टिस से होगा है जो आप लोग ने ते साथ सवाल किये हैं कैप अगे बीच में तो फिर आपको नुक्सान होगा अधर ट्वेंटी के उसके बाद आइस इंक ट्वेंटी को क्या होगा है प्रिपे उसके बाद ट्वेंटी बाद ट्वेंटी फाइफ आइस आपने ओफिस सप्लाइज करी दिये और आपने कैश दिया चार अधार ट्वेंटी करी दन है यह तो और ही असान था मेरे काल में तो बस विद्धिस विद्ध दन विद्ध जणर जणरल विद्ध जणरल विद्ध जणरल ज़र अंट ट्राइब बैनेस इन फैक्ट वेर माइस्ट्रो अव द थ्री अल्हम्दुलिल्ला ठीक है इंशाला इतना ही बहुत है इसके लावा हम लोग टेस्ट भी ले रहे हैं लेते रहेंगे टेस्ट भी जिसमें मजीद आप लोग की प्रैक्टिस होती रहीगी तकरीवन आप देख लें हमें दो महीने के करीब लगा है और अब जाए कि अलम्दुलिल्ला हमारे तीनों लेकिन यह कंफर्म है क यह एक्जैम में इसमें दो चीजे लाजमी आएंगी नहीं तो एक तो आता ही आता है तो यह हमारे अराउंड कोई 10-15 मार्क्स सेक्यूर करेगा यही नहीं यह MCQ में भी हमारी हैल्प करेगा और अच्छे खाशा MCQ भी हमें करा कर जाएगा इंट्रिस पर आपके गरिप होई आप यकीन मानें आपका फाइनेंशल स्टेट्मेंट बहुत स्ट्रॉंग हो जाएगा और फाइनेंशल स्टेट्मेंट आपके एक्जैम का 40 मार्क्स का एरिया है ठीक है फिर बोल देना हूँ आपने इस चीजे भूलनी नहीं है आपने इ कि याद रहे कि टीचर हमारे देख रहे है तो इसे फिजिकल क्लास में होता है न बिल्कुल बहुत बड़ा एरिया है बहुत प्रैक्टिस करेंगे इसके बाद वह टॉपिक आप देखेंगे बहुत जल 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 जी जाएंगे अब टॉपिक छोटी चोटे हमारे हम टागेट क्याइए इसको आपने भूलना नहीं है इसको करना है कहीं भी फसे हैं कोई नहीं चीज आए कुछ देखें कुछ भूल जाएं मुझसे पूछें रिकॉर्डिंग्स फोल एंसोल आपके पास अवैलेबल हैं कहीं फस जाएं मुझसे पूछें मुझे डिस्टरफ करें आप लोग को अलाओ है बट प्रेक्टिस करते रहें बहुत अ करेंगे क्या होगा की वह का सब्सक्राइब करेंगे इस चुटे चुटे एरिया जल्दी से स्टार्ट करेंगे और हम खतम करेंगे ठीक बई कि अब आप लोग ने वह देखी है